हरिओम प्रिय दर्शकों, मैं हूं Pt Balram Pandey, हाजिर हूं september 2023 का धनु राशि वालों का मासिक राशिफल लेके। ये महीना आपके लिए बहुत श्रेयकर रहने वाला है। कैसे रहेगा, वीडियो को लास्ट तक बने रहिएगा, जानेंगे। बहुत बड़ा बदलाव आपके लाइफ में आने वाला है। आइए सबसे पहले हम जान लेते हैं ग्रहों की स्थिति। तो देखा जाए तो आपके तृतीय भाव में शनिदेव विराजमान है, पंचम में देवगुरु बृहस्पति और राहु विराजमान है, तो आपके अष्टम भाव में शुक्र और नवम भाव में भाग्य भाव में सूर्य और बुध, और आपके दसम भाव में मंगल विराजमान है और एकादश भाव में केतु। तो ये है ग्रहों की स्थिति और ये राशिफल आपके चंद्र राशि के आधार पे है। इसे आप लग्न राशि या नाम राशि से भी देख सकते हैं। तो आइए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं स्वास्थ्य की। तो स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखा जाए तो बहुत अच्छी स्थिति है। वैसे भी देवगुरु बृहस्पति यहाँ अप्रैल से ही विराजमान है, तो स्वास्थ्य लाभ विशेषकर इस महीने आपको मिलने वाला है। स्वास्थ्य के लेके जो समस्याएं थी अभी तक वो सब दूर होने वाली हैं। भगवान सूर्य भी आपके भाग्य भाव में विराजमान हैं, जो कि आरोग्य के मूलतः वही कारण होते हैं, तो उनकी भी स्थिति बहुत मजबूत है। अपने स्वराशि के हैं, सिंह राशि में वो विराजमान हैं और भाग्य भाव में वो भी बुध के साथ विराजमान है, तो कहीं ना कहीं स्वास्थ्य लाभ मिलेगा। और आप मेरे चेहरे में कहीं ना कहीं थोड़ा खुशी देख पा रहे होंगे, यही खुशी आपके जीवन में भी september के महीने में आने वाली है। और फिर अब हम बात कर लें विद्यार्थियों की, स्टूडेंट की। तो विद्यार्थियों के लिए समय बहुत अच्छा है। आपने जो पहले मेहनत की है उसका रिजल्ट अब मिलने वाला है, क्योंकि यहाँ पर देवगुरु बृहस्पति विराजमान है। अब कहेंगे राहु है, राहु तो हैं, पर बुध के अधि बुद्धि के अधिपति देव बुध, बुध और सूर्य जो कि मूलतः ज्ञान के कारक हैं, देवगुरु बृहस्पति भी ज्ञान के कारक हैं, वो परमार्जित ज्ञान के कारक हैं और सूर्य भी ज्ञान के ही कारक होते हैं। तो देखा जाए तो बहुत अच्छा समय है विद्यार्थियों के लिए। वो ऊंचाइयां जो आप पाना चाहते थे और एडमिशन लेना हो, कोई भी काम हो पढ़ाई लिखाई से जुड़ा हुआ, तो कुल मिला के कहा जाए तो विद्यार्थी september के महीने में झंडे गाड़ सकते हैं अपने पढ़ाई के क्षेत्र में, और वो सफलताएं जिसकी आप चाहत रखते थे, क्योंकि ये धनु राशि है और धनु राशि देवगुरु बृहस्पति की मूल त्रिकोण राशि है, जो कि बहुत श्रेष्ठ मानी जाती है। वैसे भी धनु राशि के लोग हमेशा अपने लक्ष्य के प्रति बहुत अडिग होते हैं। ये जरूर है कि दो स्वभाव राशियों में से है, तो कहीं ना कहीं थोड़ा भटक तो जाते हैं, परंतु लास्ट में अपना लक्ष्य प्राप्त कर ही लेते हैं, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति की ये राशि है जिसे ज्ञान का भंडार कहा जाता है, देवताओं के गुरु हैं, उनकी राशि है।
और अब हम बात कर लेते हैं लव पार्टनर की। तो लव पार्टनर के लिए भी स्थितियां श्रेष्ठ कही जाएंगी, बहुत अच्छी तो नहीं पर श्रेष्ठ श्रेष्ठ ही रहेंगी। बहुत अच्छी इसलिए नहीं कही जाएंगी क्योंकि एक तो चंद्रमा की कर्क राशि के देव शुक्र हैं और वो भी अष्टम भाव में हैं, तो शुभ ग्रह का अष्टम भाव में जाना बहुत ज़्यादा श्रेष्ठ नहीं है, वो भी शत्रु राशि में। फिर भी देवगुरु बृहस्पति हैं और यहाँ पर सूर्य की स्थिति बढ़िया है, बुध की स्थिति बहुत बढ़िया है, तो यहाँ पर बुद्धि से आप काम लेंगे तो लव पार्टनर, लव लाइफ आपकी बहुत सामान्य रूप से ठीक कही जाएगी, बहुत गड़बड़ नहीं। हाँ, यदि आप शंका करते हैं, झूठ बोलते हैं, तो फिर स्थितियां गंभीर बन जाएंगी। झूठ का सहारा लेंगे, शंका करेंगे, व्यर्थ में बातें करेंगे, तो फिर यहाँ पर समस्याएं लव पार्टनर के लिए हो सकती हैं, परंतु सावधानी बरतेंगे तो ये समय निकल जाएगा। अब हम बात कर लेते हैं मैरिज लाइफ की। तो मैरिज लाइफ की स्थिति बहुत श्रेष्ठ है। मैरिज लाइफ में कहीं ना कहीं यदि उलझने चल रही थी, वाद विवाद चल रहा था, जो भी समस्याएं थी वो सब दूर होंगी और आपके लाइफ पार्टनर के जीवन में बहुत बड़े बदलाव आने वाले हैं। उनके जीवन में जो अभी तक समस्याएं थी वो भी दूर होंगी और धन लाभ भी मिलेगा, उनका मान सम्मान भी बढ़ेगा और भाग्य भी साथ देगा, जिससे जो रुके हुए काम थे वो बनेंगे। तो मैरिज लाइफ की स्थिति बहुत श्रेष्ठ है और व्यापारियों के लिए भी समय बहुत अच्छा कहा जाएगा। हाँ, ये जरूर है जो लोग शुक्र से संबंधित व्यापार करते उनको बहुत अच्छा तो नहीं पर सामान्य होगा, पर बाकी जो अन्य खासकर सूर्य से और बुध से संबंधित जो लोग काम करते हैं, व्यापार करते हैं, उनके लिए बहुत अच्छा समय है। तो कुल मिला के व्यापारियों के लिए ये समय धन लाभ कराने वाला, व्यापार में वृद्धि दिलाने वाला और व्यापार में कहीं ना कहीं वो स्थिति प्राप्त कराने वाला जो आप चाहते थे। तो धनु राशि के लोगों के लिए जो अभी मैंने सिंह राशि के लिए ये शब्द प्रयोग किया था कि सितंबर के महीने की जो लकी राशि है वो धनु सिंह राशि कही जाए, 2024 की भी लकी राशि कहलाएगी। तो ये सितंबर की महीने की सबसे श्रेष्ठ लाभ लेने वाली राशि धनु राशि भी कहलाएगी, भाग्यशाली राशि। और अब हम बात कर लेते हैं करियर की। तो करियर में भी बहुत मजबूत स्थिति कही जाएगी। हाँ, ये जरूर है कि मंगल विराजमान है और मंगल वो भी बुध के राशि के, कन्या राशि के, ये बहुत अच्छी स्थिति तो नहीं पर भाग्य का साथ मिलने की वजह से, और केतु विराजमान है आपके लाभ भाव में, तो यहाँ पर स्थितियाँ ये बहुत अच्छी करेंगे, क्योंकि जब भाग्य का साथ मिले और बुद्धि का साथ मिले, बुध का साथ मिले और एकादश भाव में केतु हो या राहु हो, ये बहुत अच्छा रिजल्ट देते हैं। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं आपको धन लाभ मिलेगा और वो काम जो रुके हुए थे वो सब बनेंगे और आपके करियर में प्रमोशन की स्थिति भी बनने की संभावना दिखाई दे रही है। हाँ, ये ज़रूर है सूर्य और बुध के ऊपर शनिदेव की दृष्टि है और यहाँ पर मंगल विराजमान है। तो बस इस बात का ध्यान रखना है, जल्दबाजी नहीं करना है, जल्दबाजी नहीं करना है और गंभीरता के साथ हर एक काम को करिए तो ये महीना सितंबर का महीना आपके पक्ष में रहेगा। आपको चाहे <clears throat> व्यापार में हो, चाहे करियर में हो, चाहे स्वास्थ्य को लेके हो, चाहे मैरिज लाइफ में हो, तो ओवरऑल पूरा महीना ही आपके पक्ष में जाता हुआ दिखाई दे रहा है। तो अब हम बात कर लेते हैं उपाय की। तो उपाय के रूप में देखा जाए तो माँ लक्ष्मी की आराधना करना नारायण के साथ में, भगवान नारायण के साथ में नारायण और लक्ष्मी की आराधना करना आपके लिए बहुत श्रेष्ठ रहेगा। माँ लक्ष्मी और भगवान नारायण का जो भी मंत्र बनता हो विष्णु जी का, वो एक माला कम से कम जपें। और यदि मिल सके, संभव हो तो माँ लक्ष्मी को लक्ष्मी कमल अर्पण करें। और शुक्रवार शुक्रवार को लक्ष्मी कमल जो होता है उसका दाना, कमल बीज जो होता है उसका हवन करें तो आपके पक्ष में और भी स्थितियां बन जाएंगी और <clears throat> सितंबर की महीने की सबसे भाग्यशाली राशि धनु राशि बन जाएगी। तो देखा जाए तो बहुत बढ़िया है ये समय। बस कर्म करने से पीछे ना हटें, जल्दबाजी ना करें, तो ये महीना आपके लिए बहुत श्रेष्ठ रहेगा। इस चैनल में इसी तरह की वीडियो मिलती हैं और 2024 kaisa rahega इसकी वीडियो भी आपके यही चैनल पे आ चुकी है, तो उसे भी ज़रूर देखें और ये उपाय करें। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।